To national security and अस्सलाम वालेकुम एस्पिरेंट्स आज हम बात कर रहे हैं challenges to national security and sovereignty of Pakistan. इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे इन्वायरमेंटल सिक्योरिटी की या इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट की, Enviromentdegradation की वजह से, अर्बनाइजेशन की वजह से, लैंड यूज के पैटर्न्स के शिफ्ट होने की वजह से। इसका मतलब है कि आपके शहरों में स्लम्स के डेवलप होने की वजह से या स्क्वाटर सेटलमेंट्स की वजह से, आपके शहर, शहरों में इकोनॉमिक एक्टिविटी की वजह से, एरोसोल्स की वजह से, एयर कंडीशंस में जो आप एयर कंडीशनिंग एजेंट्स इस्तेमाल करते हैं इनकी वजह से, और ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से। आपके मुल्क में जब इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज होंगी, फॉसिल फ्यूल्स की कंजम्पशन ज्यादा होगी, तो ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन ज्यादा होगी, और ये सारा काम जो है वो शहरों में ज्यादा होता है because population किसी एक मखसूस रीजन में ज्यादा कंसंट्रेटेड होती है। पाकिस्तान की हम अगर बात करें तो पाकिस्तान के अर्बनाइजेशन के जो पैटर्न्स हैं वो अलार्मिंग हैं। लोग जो है वो गांव छोड़ के शहरों में आ रहे हैं मुख्तलिफ फैसिलिटीज को अवेल करने के लिए। अब जब आपके ग्रीन फील्ड्स जो हैं, ग्रीन पास्चर्स ऑफ लैंड, जहां पर फॉरेस्ट हो, जहां पर ग्रीनरी हो, जहां पर नेचर हो, जब उनको अगर कन्वर्ट किया जाए हाउसेज में तो तीन से चार डिग्री का टेम्परेचर का फर्क पड़ जाता है। मिसाल के तौर पे एक जगह पे आपने घर बनाया हुआ है और वहां पे आपने आबादियां बसाई हुई हैं और उसी जैसी जगह है, लेकिन वहां पे दरख्त, नेचर और कुदरत वहां पे अपनी फुल ब्लूम के साथ मौजूद है, तो दोनों का जो टेम्परेचर है उसमें तीन या चार डिग्री का फर्क पड़ेगा। इसको कहा जाता है urban heat island effect. Heat island effect इसको हम कहते हैं टेक्निकल टर्म्स में। एरोसोल्स की वजह से स्मॉग का मसला है। स्मॉग का मसला आप देख रहे हैं कि आजकल लाहौर में और पाकिस्तान का मुख्तलिफ सिटीज में मोटरवे के ऊपर अगर आप ट्रेवल करते हैं तो आप देखते हैं कि विंटर में ये स्मॉग का मसला बहुत ज्यादा सिवियर हो जाता है कि जब आपका मोटरवे में विजिबिलिटी का जो इंडेक्स है वो कम हो जाता है, आपको दो तीन मीटर से आगे नजर नहीं आ रहा होता। और स्मॉग की वजह से अभी मसलन पाकिस्तान में जो स्मॉग के जो पार्ट पर मिलियंस हैं वो तकरीबन 450 पार्ट पर मिलियंस को टच कर रहे हैं। अब जो सेफ जो इसकी लिमिट है वो है 50 पार्ट पर मिलियंस। अब यानी आपको नजर आ रहा है कि नाइन टाइम्स हमारी जो यहाँ की हवा है वो आलूदा है, नाइन टाइम्स। तो एरोसोल्स की वजह से स्मॉग का मसला होता है। Pakistan is very high on climate change vulnerability scale, 135 number पे है पाकिस्तान ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशंस में, लेकिन interestingly seventh most vulnerable nation है क्लाइमेट चेंज के जो वल्नरेबिलिटी इंडेक्स है क्लाइमेट चेंज का, उसमें पाकिस्तान सातवें नंबर के ऊपर है दुनिया के तकरीबन 200 ममालिक में से, according to global climate risk index 2017। अभी भी पाकिस्तान जो है वो टॉप 10 में है। I think right now Pakistan is at ninth number. Pakistan has 7000 glaciers और पाकिस्तान के ग्लेशियर दुनिया में सबसे ज्यादा स्पीड के साथ रिसीड कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा स्पीड के साथ पाकिस्तान के ग्लेशियर्स सुकड़ रहे हैं या श्रिंक हो रहे हैं। ग्लेशियर रिट्रीट हो रही है, जब ग्लेशियर रिट्रीट होगी तो ग्लेशियर आपके मुल्क में पानी का जहीरा होते हैं। जब ये रिट्रीट होंगे तो ऑब्वियसली आपके जो रिवर फ्लोज हैं वो मुतासर होंगे। हम देखते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन किस तरह से होता है, सन से रेज आती हैं तो कुछ जो है वो वापस चली जाती हैं, लेकिन जब आपके एटमॉस्फेयर में ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशंस होगी तो ये ट्रैप कर लेती हैं सन रेज को, जिसकी वजह से इंफ्रारेड रेज आपके एटमॉस्फेयर में ट्रैप हो जाती हैं और ओवरऑल अर्थ का टेम्परेचर जो है वो इसकी वजह से बढ़ जाता है। अगर हम बात करें एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड की एनवायरनमेंट में प्रेवलेंस की, तो हम देखते हैं कि 1955 में ये एटमॉस्फेयर में इसका कोई लेवल था 315 पार्ट पर मिलियन। अब ये कॉन्स्टेंटली इंक्रीज हुआ है। आपको नजर आ रहा है कि ये 400 के बैरियर को इसने क्रॉस किया तो 2012 और 13 में, तो अभी जो है ये 430 या 440 के करीब है, यानी ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन और कार्बन डाइऑक्साइड के एटमॉस्फेयर में कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही है। अगर आप नेट रेडिएशन के हिसाब से देखें तो आपको दुनिया में ये जो सेंट्रल इक्वेटर के अराउंड के रीजन्स नजर आ रहे हैं, इनमें इसके रेडिएशन के जो लेवल्स हैं वो बहुत ज्यादा हाई लेवल्स हैं। रेडिएशन के इन हाई लेवल्स की वजह से और इंफ्रारेड रेडिएशन की वजह से एटमॉस्फेयर में ट्रैप होने की वजह से global temperature, average temperature rise कर रहा है, जिसकी वजह से हम कोपेनहेगन एकॉर्ड की बात करते हैं या क्योटो प्रोटोकॉल की बात करते हैं या पेरिस क्लाइमेट एक्ट की बात करते हैं, जिसके ऊपर हम एक अलग से वीडियो लेक्चर बनाएंगे। Snow maxima is shifting towards February. पहले हम देखते थे कि जो स्नो का मैक्सिमम फिर वो जनवरी में होता था, तो वो अब ये शिफ्ट हो रहा है फरवरी में। अभी तो आप देख रहे हैं 2015, 2014 या अभी भी करंटली, पहले जहां पे बर्फ पड़ रही होती थी नवंबर में या दिसंबर में, अब जनवरी में या फरवरी में। फिर हम देखते हैं कि जो समर है वो एक्सपेंड कर रहा है और विंटर श्रिंक कर रहा है। मींस पहले जो समर में एक्सट्रीम टेम्परेचर थे वो अब बहुत ज्यादा एक्सट्रीम से पहुंच रहे हैं और विंटर की जो लेंथ थी वो कम हो रही है। अब 15 दिसंबर से पहले या दिसंबर के मिड से पहले शायद सर्दी वैसे स्टार्ट ही नहीं होती और बर्फ भी बहुत लेट जाके पड़ती है, या फिर बाद, बाद बहुत सारी जगहों के ऊपर बर्फ पड़ना बंद हो चुकी है। अब इसको आपने यूं देखना है कि ये जो पैटर्न्स का शिफ्ट है, पैटर्न्स का चेंज होना है क्लाइमेट के, ये इन्वायरमेंट के लिए थ्रेटनिंग है, ये इन्वायरमेंटल बैलेंस के लिए अच्छा नहीं है। Enviromentdegradation में ही हम अगर देखें तो 61% रेन जो है वो जुलाई और अगस्त में होती है सिर्फ। अब ये भी एक एनॉमली है जिसको आप एनवायरमेंटल एनॉमली कहेंगे। डेंस फॉग और स्मॉग का मसला पाकिस्तान को है। यहाँ पर आप एक एरियल मैप देख रहे हैं जिसमें आपको डेंस फॉग की सिचुएशन नजर आ रही है विंटर में। ये नवंबर से जनवरी तक पाकिस्तान में फॉग का जो मसला है या स्मॉग जो स्मोक के साथ बन के फॉग और स्मोक मिलके स्मॉग बनती है। वो मसला लाहौर जैसे शहरों में उसकी वजह से ब्रेथिंग के मसाइल, उसकी वजह से कैंसर जैसी बीमारियां हैं, स्किन डिजीजेस हैं, फ्लू जैसे मसाइल हैं। तो ये it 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 is not good for overall national security of Pakistan. Environmental degradation में हम अगर बात करें तो इसका जो इम्पैक्ट है ओवरऑल डिफरेंट सेक्टर्स के ऊपर, मिसाल के तौर पे बिलियंस ऑफ रुपीस में हम इसकी बात कर रहे हैं तो रुपीज 365 बिलियन पर ईयर जो है इसका इम्पैक्ट, यानी रोजाना आपको एक अरब रुपया जो है वो इन्वायरमेंटल कॉस्ट में पे करना पड़ रहा है। It doesn't mean कि हम ये पैसा हकीकत में पे कर रहे हैं, it means कि ये नुकसान हो रहा है, तो वो कॉस्ट की टर्म्स में उस नुकसान को ट्रांसलेट किया गया है। सप्लाई सैनिटेशन और हाइजीन में 112 अरब रुपया, एग्रीकल्चर सॉइल की डिग्रेडेशन की टर्म्स में 69 अरब rupees, indoor air pollution particulate matter की फॉर्म में 65 बिलियन रुपीस और इंडोर एयर पोल्यूशन की टर्म्स में हमें नजर आ रहा है कि 67 बिलियन रुपीस और रेंज लैंड डिग्रेडेशन और डिफॉरेस्टेशन की टर्म्स में जो कॉस्ट हमें पड़ रही है वो है 7 बिलियन रुपीस और 45 बिलियन रुपीस जो है वो है लैंड एक्सपोजर की टर्म्स में और लैंड स्लाइड की टर्म्स में। ये इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट्स हैं। अगर हम बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में, एक वाटर से मुतल्लिक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल था six, clean water, clean drink, clean water and sanitation का जो सिक्स इंडिकेटर था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो छठा गोल था उसमें 6.4 था। उसका फर्दर जो इंडिकेटर था फोर्थ इंडिकेटर वो था वाटर एफिशिएंसी का। पाकिस्तान में मैं अगर अगर हम बात करें तो कॉस्ट की टर्म्स में अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में जो कॉस्ट की टर्म्स में 1070 लीटर्स के बदले में एक डॉलर के बदले में 1070 लीटर्स दिए जाते हैं। बाकी एशिया में यह है 128 लीटर्स पर डॉलर। तो कॉस्ट का ना होना, आप वाटर के ऊपर चार्ज नहीं कर रहे जिसकी वजह से वाटर की कंजम्पशन ज्यादा की जाती है या वाटर की वेस्टेज ज्यादा की जाती है। मींस एक डॉलर आप खर्च करें या one and one hundred fifty rupees खर्च करें और उसके ऊपर आप 1070 लीटर्स एक्वायर कर रहे हैं या या 1000 लीटर्स के ऊपर आप जो वो डेढ़ सौ रुपये दे रहे हैं। अब इतनी जो लो कॉस्ट है, इतनी लो कॉस्ट जो आप पे कर रहे हैं, ये लो कॉस्ट प्रॉब्लमेटिक है। और दूसरी तरफ आप देखें कि प्रोडक्टिविटी के अगर हम टर्म्स में बात करें तो पाकिस्तान में 4.7 किलोग्राम्स पर डॉलर, एशिया में ये एवरेज है 3.1 kilograms per dollar, rest of the world में 1 किलोग्राम पर डॉलर। ये जो रिपोर्ट में जिसको आपको बता रहा हूं ये है National Action Plan on Sustainable Consumption and Production की 2017 की टर्म्स में। और जो इसका जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है वो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 12 और इसका जो सेकंड इंडिकेटर है वो है सस्टेनेबल रिसोर्स मैनेजमेंट का। इसमें यानी ये बात करता है कि पाकिस्तान में अगर आप पर डॉलर के हिसाब से प्रोडक्टिविटी की बात करें तो वो 4.7 किलोग्राम्स है, लेकिन एशिया में यही 3.1 किलोग्राम्स है और एक डॉलर के हिसाब से इंटरनेशनल लेवल के ऊपर वो वन किलोग्राम के ऊपर एक डॉलर लग रहा है। यानी पाकिस्तान में आपने अगर चार इशरिया सात किलोग्राम चीज़ प्रोड्यूस करनी है तो उसके ऊपर आप एक डॉलर लगा रहे हैं। इट मीन्स के पाकिस्तान में आप एक मखसूस क्वांटिटी है उसके ऊपर कम पैसा लगा रहे हैं, जबकि दुनिया में उससे लोअर क्वांटिटी के ऊपर ज़्यादा पैसा लगाया जा रहा है। तो लोअर क्वांटिटी के ऊपर जब आप ज़्यादा पैसा लगाएंगे तो क्वालिटी उसकी जो है, कंजम्पशन की क्वालिटी, उसकी सर्विस की क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव होगी। इसको आपने यूं परसीव नहीं करना कि पाकिस्तान ज़्यादा एफिशिएंट है, ऐसा कुछ नहीं है। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की भी हम बात करेंगे, लेकिन इसके ऊपर हम अपने आने वाले वीडियो लेक्चर में बात करेंगे। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।